प्रितम और अमरिता जो की शो के मेंल लिड्स हैं दोनों ही एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त बन गया है इनका काफी अच्छा बॉंड भी जो है वो बन गया है तो आने वाले दिनों में कुछ नए टुिस्ट अं टर्न्स आपको शो में देखने को मिलेंगे युवराज तो जो जैसा कि आपको पता ही होगी अमरिता के जो फैमिली वगएरा वाले हैं वो चाहते हैं शो में कि उसकी जल्दी से शादी हो जाए री मैरिज उसकी करवा दें और फिर अच्छे से सैटल वगएरा रहे तो ये वो चाहते हैं और इसी के कारण वो बुलाएंगे युवराज नाम के लड़के को जो कि एक NRI होगा और वही एक करेक्टर जो है काफी जादा इंपोर्टेंट रहने वाला है अपकमी एपिसोड में अपकमिंग ट्रैक्स में जो कि आपको इस शो में देखने को मिलने वाले हैं तो इसकी शादी वगएरा वो करवानने चाहेंगे अमरिता से इसी के कारण अपकमिंग एपिसोड में काफी जादा नए ट्विस्ट एंटरंस देखने को मिलेंगे इस नई एंट्री से काफी जादा नया ड्रामा शो में देखने को मिलेगा और अभी के लिए यह नहीं बताई कि यह जो करेक्टर होगा योवराज का क्या है पॉजिटिव होने वाला है या फिर नेगेटिव होने वाला है तो यह तो नहीं बता लेकिन इसकी एंट्री जरूर आइमीन यह जो करेक्टर है जरूर इंपोर्टन रहने वाला है शो की स्टोरी के लिए तो गैस वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे जिन्दगी मेरे घराना स्टार प्लस के फैंस के साथ कमेंट से मताइए आप इस शो को पसंद कर रहे हैं और फिर नहीं इसके जो लेटस्ट एपिसोड चल रहे हैं और गैस ऐसी ही जिन्दगी मेरे घराना स्टार प्लस के निउस के लिए हमारे चैनल को कर लीजे सब्सक्राइब साथ में जो बेले करना है यानि की घंटे का उप्शन है उसको जरूर दबा लीजे ताकि आप किसी भी अबडेट को मिस न करें जब मैं वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए तो फिलाल के वीडियो में इतना ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अभी के लिए चलता हूँ गुडबाई